नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV Bihar के स्पेशल शो बिहार के चौसर में और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। सरयू राय तो अभी झांकी है, अभी बहुत कुछ बाकी है। यह बात जो है कहीं ना कहीं जदयू इशारों ही इशारों में भाजपा को समझाने की कोशिश कर रही है। अब सरयू राय की बात करें तो आपको बता दें कि पिछले दिनों सरयू राय ने जदयू को ज्वाइन कर लिया है। सबसे पहले तो वो भाजपा में थे, उसके बाद से उन्होंने निर्दलीय विधानसभा का चुनाव जो है जमशेदपुर से लड़ा और उसके बाद अब वह जदयू में शामिल हो गए हैं। अब इसके पीछे बहुत सारे मायने निकाले जा रहे हैं कि आखिर अचानक से क्यों सरयू राय ने जदयू का दामन थामा। एक चर्चा यह भी चल रही है कि नीतीश कुमार जो हैं अब अपनी पार्टी का विस्तार करना चाह रहे हैं। वो चाह रहे हैं कि झारखंड में विधानसभा का चुनाव होने वाला है और वह चुनाव लड़ें। तो ऐसे में क्या कुछ इसके मायने निकल रहे हैं, आइए इन्हीं मुद्दों पर बातचीत करते हैं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद है senior journalist Saroj Singh ji. Sir, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
जी, बहुत धन्यवाद।
सर, ये जो लाइन हमने कही कि सरयू राय तो अभी झांकी है, बहुत कुछ बाकी है, क्या वाकई में ऐसा मैसेज जो है जदयू भाजपा को देना चाह रही है?
एकदम सौ फीसदी यही मैसेज नीतीश कुमार को देना है, बीजेपी को। ये जो शह-मात का खेल चल रहा है जनता दल यूनाइटेड और भाजपा के बीच में, उसमें एक मोहरा सरयू राय भी हैं जिसको जदयू ने चल दिया। सरयू राय के बारे में सभी जानते हैं, ईमानदार हैं, साफ छवि है, दो दो मुख्यमंत्रियों को जेल भिजवा चुके हैं कानूनी लड़ाई लड़के, तो उनके छवि पर और उनके काबिलियत पर किसी को कोई डाउट नहीं है। लेकिन सबसे बड़ा परेशानी का सबब है भारतीय जनता पार्टी का झारखंड का मिशन, जो जदयू की बारह सीटों की मांग के बाद फंसता हुआ चला जा रहा है। इसके अलावा सरयू राय के शामिल कर लेने के बाद कहीं ना कहीं से भाजपा को लगता है कि दबाव लगातार नीतीश कुमार बढ़ा रहे हैं। आप जो करने, आपका जो पंच लाइन था कि सरयू राय एक झांकी है, झांकी ही है। अभी तो बहुत सारे डिमांड जनता दल यूनाइटेड के तरफ से वो आने वाले हैं। अभी तो संख्या बताई है जनता दल यूनाइटेड ने बारह, लेकिन अब वो लिस्ट फाइनल हो रही है कि किन बारह बारह सीटों पर लड़ना है। अब जैसे जमशेदपुर से तो यही है, सीटिंग है, तो इनका टिकट कैसे कोई काट सकता है। जमशेदपुर जो चुनाव है उसको खुद भाजपा वहाँ लड़ना चाहती है झारखंड में, वहाँ के जो सीएम रह चुके हैं वो जमशेदपुर से ही जीते थे चुनाव। तो स्वाभाविक है कि बहुत सारे ऐसे पेच हैं जिसको झारखंड में फंसता जा रहा है और उसका प्रभाव बिहार के सियासत में पड़ना हंड्रेड फीसदी तय है।
सर, इस जो झांकी की हम लोग बात कर रहे हैं, आखिर नीतीश कुमार भाजपा से चाहते क्या है, ये झांकी क्यों दिखा रहे हैं?
देखिए, बहुत चीज़, देखिए चाहने की कोई कमी थोड़ी है, चाहत की कमी होती है, लेकिन आपको मिलेगा क्या, आपकी ज़मीन पर ताकत क्या है, आप कितना निगोशिएट कर पाते हैं, आप अगले को कितना कन्विंस कर पाते हैं, उसी हिसाब से मिलना और जुलना होता है। तो नीतीश कुमार की मांग क्या क्या है सभी लोग जान रहे हैं।
जो बारह सांसद उनके जी, जीते हैं, उसकी जो ताकत है बारह सांसदों के, उसके एवज में उनको क्या चाहिए? बिहार को विशेष राज्य का दर्जा चाहिए, जातीय जनगणना चाहिए, बढ़ा हुआ आरक्षण चाहिए। इसके अलावा जो अर्ली इलेक्शन का डिमांड है उस पर तो आज भी नीतीश कुमार कायम है। एक सौ से ज़्यादा सीटें चाहिए विधानसभा चुनाव लड़ने के लिए। तो उन्होंने तो करीब करीब धीरे धीरे करके अपने सारे पत्ते भाजपा के सामने खोल दिए। ये झांकी की आप बात कर रहे हैं, बात झारखंड की हो रही है, सरयू राय वहीं से आते हैं, वहाँ भी एक दर्जन सीटों की मांग कर दी। झारखंड पर देखिए आत्मजा जी, बहुत पुरानी नज़र है नीतीश कुमार की। पिछले चुनाव में भी कोशिश की थी, श्रवण कुमार वहाँ के प्रभारी थे, फिर अशोक चौधरी को प्रभारी बनाया गया झारखंड को लेके। अभी संजय झा की नज़र है वहाँ पे, क्योंकि संजय झा के लिए भी ये पहला चुनाव है। कार्यकारी अध्यक्ष के तौर पर किसी बड़े राज्य में पहला चुनाव झारखंड को ही उनको देखना है, तो उनकी भी प्रतिष्ठा दांव पे लगी हुई है कि कैसे वहाँ पर एक सम्मानजनक सीट मिले। लेकिन हम आपको बता दें, जो मांगे सीटें मांगी जा रही है वो भाजपा देने की स्थिति में नहीं है, तो एक टकराव का एक नया फ्रंट झारखंड में खुलने ही वाला है।
सर, इस बात की भी चर्चा तेज है कि भाजपा के पास अभी मजबूरी है, क्योंकि जदयू के पास बारह सांसद हैं और इसका कहीं ना कहीं फायदा नीतीश कुमार उठा रहे हैं और इसी का फायदा उठाकर वो अपनी पार्टी का विस्तार करना चाह रहे हैं। तो क्या ऐसा वाकई में है और क्या भाजपा ऐसा होने देगी?
देखिए, ये तो सही बात है कि अभी गेंद जो है नीतीश कुमार खेल रहे हैं, शॉट मार रहे हैं, कभी लेफ्ट साइड कभी राइट साइड। अभी चूंकि उनका खेल है, टाइम अभी उनका चल रहा है, तो स्वाभाविक है कि गेंद वही मारेंगे। लेकिन भाजपा क्या कर रही है, चेक एंड बैलेंस कैसे हो रहा है? हमने जो शब्द का यूज किया सह और मात, अगर एक चाल नीतीश कुमार चल रहे हैं सरयू राय के बहाने झारखंड में सीटों की मांग को लेकर, या बिहार में जो उनकी बहुत सारी मांगे हैं, कुछ मांग पूरी हो गई, सम्राट चौधरी का पगड़ी उतर गया, अपने मनमाती भाजपा का अध्यक्ष उनका बन गया, तो भाजपा के संगठन में भी इंटरफेयर नीतीश कुमार का हो रहा है, वो माना भी जा रहा है, लेकिन उसकी भी एक लिमिट है। ऐसा नहीं है कि उनकी सब मांगों को भाजपा मान ही लेगी। तो सह और मात के खेल में क्या हो रहा है, ये जो आप ईडी के छापे देख रहे हैं, ये किसकी परिणति है, ये किसका रिफ्लेक्शन है? ये उसी सह मात खेल का पार्ट है जिसमें ईडी कार्रवाई कर रही है। एक दबाव की राजनीति, संजीव हंस के ठिकानों पर अगर कार्रवाई हुई है, संजीव हंस आज तो भ्रष्टाचारी नहीं हो गए, बहुत पुराने अधिकारी हैं, कोई ऐसा नहीं है कि दस दिन पहले उन्होंने उनको कोई सपना आ गया संजीव हंस को कि आपको भ्रष्टाचार कर देना है और वो भ्रष्टाचार करने लगे, फिर ईडी को सपना आया कि नहीं वहाँ पर छापा मारना चाहिए था, वहाँ पे आप छापा मार दिए। तो लेकिन अब जैसे जैसे ईडी के हाथ को फ्री कर रहे हैं दिल्ली सरकार, तो उसका मतलब है कि नीतीश कुमार के हाथ को बांधने की कोशिश हो रही है कि आप उतना ही मांगिए जितना कि आपको ठीक लगता है। अनावश्यक मांगे, अनावश्यक चीज़ें बोलने से नीतीश कुमार पर इस तरह के बंधनों का और भी प्रहार होने वाला है। केवल ईडी नहीं है, बहुत सारी चीज़ें हैं जिसमें नीतीश कुमार को बंधन में केंद्र सरकार बांध सकती है, इसका एहसास नीतीश कुमार को भी है। तो एक बैलेंस के रूप में कोशिश भाजपा कर रही है, लेकिन नीतीश कुमार अभी बहुत आगे चल रहे हैं।
सर, चूंकि आप सहमत की बात कर रहे हैं और कहीं ना कहीं नीतीश कुमार भी भाजपा को इशारा दे रहे हैं, भाजपा की तरफ से भी कुछ ना कुछ इशारा दिया जा रहा है ईडी की छापेमारी के तौर पे, तो सर क्या माना जाए कि भाजपा और जदयू में दूरियां बढ़ रही हैं?
दूरियां बढ़ रही है। अगर दूरी बढ़ने वाली बात नहीं होती तो फिर ये बड़े बड़े डिमांड नहीं होते और फिर ईडी की कार्रवाई भी नहीं होती। जैसे हमने कहा ना कि अचानक तो भ्रष्टाचारी नहीं हो गए तथाकथित रूप से, अभी तो भ्रष्टाचारी हम लोग नहीं कर सकते हैं, लेकिन सो कॉल्ड भ्रष्टाचारी तो नहीं हो गए। तो कोई एक दिन की कहानी नहीं है, कहानी लंबी है और उस कहानी में जो किरदार सब हैं वो भी इसको जानते हैं कि ये जो चुनावी खेल 25 में बिहार में हो रहा है, सब चीज़ें उसी के अनुरूप बढ़ रही है। चाहे वो नीतीश कुमार की मांग हो, ईडी की कार्रवाई हो, या भाजपा का अपना जो फ्यूचर प्लान है बिहार को लेके। प्लान कई बार हम लोग डिस्कस कर चुके हैं कि बड़े भाई की भूमिका में भाजपा को आना है। एक लाइन का टास्क दिया गया है बिहार भाजपा को कि आपको बड़े भाई के भूमिका में बिहार में आना है, कैसे आना है इसका आप ब्लूप्रिंट तैयार करिए और उसी पर काम आगे बढ़ रहा है। देखिए अभी क्या हुआ, अभी दो तीन दिन पहले dilip jaiswal का ही बयान आ गया कि लॉ एंड ऑर्डर को हम लोग टाइट रखेंगे। तो लॉ एंड ऑर्डर का मामला dilip jaiswal का तो बनता नहीं है, वो तो गृह मंत्रालय का मामला है, नीतीश कुमार का मामला है। तो नीतीश कुमार वाली बात भी dilip jaiswal बोलने लग जाते हैं। तो समझिए कि आप जो बोल रहे हैं ना कि दूरी बढ़ने वाली बात, तो ये सब चीज़ें बतलाती है कि दूरियां बढ़ रही है, घट नहीं रही है। ये जो नया अलायंस बना है उस अलायंस में सब चीज़ ठीक नहीं है, ट्यूनिंग अच्छी नहीं है, वेवलेंथ अच्छी नहीं है, और जो कहते हैं कि दिल से दिल मिला के काम करना, दिल से काम करना, वो हो नहीं रहा है।
सर, एक चर्चा और चल रही है कि मध्य प्रदेश और उत्तर प्रदेश में भी जदयू चाहती है कि भाजपा के साथ ही एनडीए में रहकर और चुनाव लड़े और अपने पार्टी का विस्तार करे, लेकिन भाजपा की तरफ से कहीं ना कहीं ऐसा नहीं होने की कोशिश की जा रही है कि ऐसा ना हो। तो क्या लगता है कि इससे भी कहीं ना कहीं नाराज है नीतीश कुमार?
नहीं, देखिए नीतीश कुमार, देव क्लियर कट समझिए, नीतीश कुमार का कंसर्न बिहार है। अगर नब्बे प्रतिशत अगर कंसर्न की बात करें तो नब्बे फीसदी कंसर्न बिहार।
सर, लेकिन वो पार्टी का विस्तार भी तो चाहते हैं।
विस्तार वो आज से नहीं चाह रहे हैं, पिछले बीस साल से विस्तार चाह रहे हैं। झारखंड में भी चाह रहे हैं, अभी लोकसभा चुनाव में भी उन्होंने टिकट की मांग की थी कि हमको टिकट दिया जाए, तो नहीं मिला ना फिर, क्योंकि उस समय भाजपा परहेज में थी, आज भाजपा परहेज में नहीं है क्योंकि बहुमत नहीं मिला है भाजपा को। तो पार्टी अध्यक्ष के नाते या पार्टी के सर्वोच्च नेता होने के नाते विस्तार की ख्वाहिश रखना कोई गलत बात नहीं है, लेकिन है कि आप उस ख्वाहिश को कितना गंभीरता से ले रहे हैं। अगर डिमांड हो रही है झारखंड में बारह सीटों की, तो नीतीश कुमार भी जान रहे हैं कि बारह सीटें हमको मिलनी नहीं है वहाँ पे। यूपी और मध्य प्रदेश में तो खैर नहीं मिलना है, लेकिन एक जो होता है ना मोमेंटम बनाने वाली बात, किसी पार्टी में हम ये बोल रहे हैं हम विस्तार कर रहे हैं, राष्ट्रीय स्तर पर हम विस्तार कर रहे हैं, दिल्ली में भी चुनाव होने वाला है, दिल्ली में भी डिमांड करेंगे, पिछले बार भी दिल्ली में मांगे थे, नहीं मिला, अकेले चुनाव लड़े, सारे सीटों पर जमानत जब्त हो गई। तो मांग तो चलती रहेगी, लेकिन नीतीश कुमार भी जानते हैं कि उनका फोकस 25 का चुनाव है, बिहार है, बिहार को लेकर ही सारा चीज़ है। जितना आल जाल फैलाया जा रहा है, जितनी मांगे की जा रही है, वो बिहार सेंट्रलाइज है कि बिहार में हमको सौ से ज़्यादा सीटें चाहिए, चुनाव में पब्लिक के बीच में जाने के लिए विशेष राज्य का दर्जा चाहिए, जातीय जनगणना चाहिए, बढ़ा हुआ आरक्षण चाहिए। ये है कोर इशू नीतीश कुमार का, और इसी में शह-मात का खेल भाजपा और जनता दल यूनाइटेड के बीच चल रहा है। देखिए इस खेल में कौन आगे आता है, कौन जीतता है, कौन हारता है।
सर आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
जी बहुत धन्यवाद आपका।
तो देखिए, देश की दो बड़ी पार्टी जदयू और भाजपा के बीच शहमात का खेल जारी है। दोनों एक दूसरे को मात देने की कवायद में जुटे हैं, लेकिन इसके बावजूद भी दोनों की अपनी अपनी मजबूरियां हैं जिसमें वह फंसकर चुप बैठे हैं। भाजपा की अपनी मजबूरी है तो नीतीश कुमार की अपनी मजबूरी है, लेकिन इसके बावजूद भी दोनों एक दूसरे पर प्रेशर बना रहे हैं। नीतीश कुमार चाह रहे हैं कि उनकी जो मांगे हैं वह भाजपा पूरी करे और भाजपा भी अपने फैसले पर टिकी हुई है। तो आपको क्या लगता है कि आने वाले 2025 का जो bihar vidhansabha chunav होने वाला है, इस रिश्ते का क्या असर पड़ेगा और इससे कितना नुकसान एनडीए को उठाना पड़ेगा? कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो को शेयर करें और आगे की तमाम अपडेट्स के लिए बने रहे हमारे साथ। देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।